Hello friends, तो इस वीडियो में हम लोग Wano के बारे में बात करने वाले हैं। ये साल खत्म हो चुका और शुरू होने वाला है अगला साल। अगले साल में क्या होने वाला है तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि नेक्स्ट ईयर एकदम धमाकेदार होने वाला है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। नेक्स्ट ईयर मजेदार होने वाला है, ऐसा मैंने क्यों बोला? क्योंकि आप लोग नेक्स्ट ईयर में एक बहुत तगड़ी अलायंस देखने वाले हो जो कि अभी तक one piece में नहीं दिखाई गई है। जब आपके 6-7 एपिसोड अगले साल के बीच जाएंगे तब शुरू होगी एक बैक स्टोरी, और इस बैक स्टोरी में आपको बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है क्योंकि pirate king Gold D Roger को आपको दिखाया जाएगा कि कैसे वो पायरेट किंग बने। इसके बाद आप लोगों को दिखाया जाएगा कुजुकी ओडेन ने कैसे व्हाइट बियर्ड को ज्वाइन किया था, कुजुकी ओडेन ने कैसे रॉजर को ज्वाइन किया था, कुजुकी ओडेन की डेथ कैसे हुई थी। ये सब चीजें ही आपको मजा दिला देंगी और आपका आधा साल इसी में निकल जाएगा। बैक स्टोरी और अलायंस देखने में ही आपका आधा साल निकल जाएगा। इसके बाद शुरू होगी बैटल काइडो के साथ, वो भी उस दिन जिस दिन लोग पार्टी कर रहे होंगे। उस दिन लोग ये सोच रहे होंगे कि काश कोई आए और हमें काइडो से बचा ले। सोचो लोग इस बात को सोच रहे होंगे और इधर लड़ाई चल रही होगी, भयंकर तरीके से लड़ाई चल रही होगी। काइडो के आपको सारे साथी दिखाए जाएंगे, फ्लाइंग सिक्स के सारे मेंबर बताए जाएंगे और मैं कह रहा हूं आपको ऐसे ऐसे जोन यूजर देखने को मिलेंगे, शायद आपने सोचा हो कि ये भी जोन फॉर्म हो, वो भी जोन फॉर्म शायद आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं शैंक्स की। जैसे कि आप लोगों को पता है कि अभी तक शैंक्स आराम से बैठा हुआ था, लेकिन ओडेन सर ने अभी ही हाल ही में एक अनाउंसमेंट करी है कि शैंक भी अब मैदान में आपको देखने को मिलेगा। मतलब लड़ाई करते हुए नहीं, लेकिन कुछ ना कुछ करते हुए जरूर देखने को मिलेगा, क्योंकि ब्लैक बियर्ड भी हंटिंग पे निकल चुका है। तो नेक्स्ट ईयर आपका धमाकेदार होने वाला है भाई। पेटियां बांध लो, कमर कस लो, पॉपकॉर्न तैयार कर लो। नेक्स्ट ईयर Wano एकदम आपको हिला के रख देगा। यही सब चीजें आपको हिला के नहीं रख देंगी, काइडो के फ्रूट के बारे में बताया जाएगा। और मेरे ख्याल से ये अभी तो नहीं बताया गया, ये एक तरह से मान लो कि मैं अपनी तरफ से ऐड कर रहा हूं कि शायद वो इतना स्ट्रांग क्यों है, क्यों उसकी बॉडी इतनी खतरनाक है, ये भी आपको नेक्स्ट ईयर बता दिया जाएगा। तो दोस्तों मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Wano का वेट करो दोस्तों, मजा आ जाएगा। Good bye.